Aaj Tak radio सुनता है सारा जहाँ।
हेलो गुड मॉर्निंग 15 जून, यह है मॉर्निंग न्यूज़ podcast आज का दिन। मैं हूँ ख़ुशबू कुमार। 2024 के नज़दीक आते ही यूनिफॉर्म सिविल कोड का मुद्दा भी वापस लौट आया है। इस बार law commission के बहाने कमीशन ने आम लोगों और सरकारी मान्यता प्राप्त धार्मिक संस्थाओं के विचार मांगे हैं। तो क्या चुनाव से पहले यूनिफॉर्म सिविल कोड लाने की तैयारी है? आज के दिन में सबसे पहले इसी की बात करेंगे। फिर बात होगी उत्तरकाशी में होने वाली महापंचायत की। कथित लव जिहाद और धर्मांतरण के विरोध में ये महापंचायत बुलाई गई है। प्रशासन कैसे इसे रोकने की तैयारी में जुटा है और सुप्रीम कोर्ट ने क्यों इस महापंचायत के खिलाफ याचिका सुनने से मना कर दिया? और वर्तमान हालात कैसे हैं, ग्राउंड पर मौजूद रिपोर्टर से समझेंगे। और आज जब सारी दुनिया इंटरनेट के इर्द गिर्द सिमट गई है, उस दौर में भी एक तिहाई ही महिलाएँ इसका इस्तेमाल करती हैं। एक रिपोर्ट के हवाले से बताएँगे आपको क्यों इस इंटरनेट क्रांति में पीछे छूट गई हैं भारत की महिलाएँ। लेकिन पहले सुनते हैं 60 सेकंड्स हेडलाइंस सूरज कुमार से।
शुक्रिया खुशबू। बिपरजॉय तूफान आज गुजरात से टकराएगा। कच्छ में भूकंप, सत्तर हजार से ज्यादा लोगों को भेजा गया शेल्टर होम। सीबीआई को अब तमिलनाडु में जांच के लिए राज्य सरकार की लेनी होगी अनुमति। मंत्री बालाजी की गिरफ्तारी के बाद सरकार का एक्शन। राहुल सिद्धारमैया और डीके शिवकुमार को समन। BJP नेता की शिकायत, कांग्रेस के 40 फीसदी कमीशन वाले विज्ञापन से खराब हुई पार्टी की इमेज। यूनिफॉर्म सिविल कोड पर कंसल्टेशन प्रोसेस शुरू। law commission ने पब्लिक धार्मिक संगठनों से मांगे विचार। उत्तराखंड के नैनी सैनी एयरपोर्ट को डीजीसीए से मंजूरी। यहां से ऑपरेट होंगी फ्लाइट। चीन सीमा से 50 किलोमीटर है हवाई दूरी। महाराष्ट्र में बनेगा देश का पहला अंडर सी ट्यूब टनल। समुद्र के नीचे सात किलोमीटर की सुरंग का कंस्ट्रक्शन दिसंबर से शुरू। और लंदन में इंडियन हाई कमीशन पर हमला करने वाले 45 आरोपियों की तस्वीरें जारी। एनआईए ने निकाला लुकआउट नोटिस।
यूनिफॉर्म सिविल कोड एक ऐसा मुद्दा है जिसे गाहे बगाहे भारत की राजनीति में उछाला जाता रहा है और जब चुनाव करीब आ रहा हो तो बार बार। इस बार law commission के हवाले से इसकी बात उठी है। law commission ने यूनिफॉर्म सिविल कोड पर नई कंसल्टेशन प्रोसेस शुरू की है। कमीशन ने बुधवार को कहा है कि उसने यूसीसी की ज़रूरत पर नए सिरे से विचार करने का फैसला किया है। इसके तहत लोगों और धार्मिक संगठनों के सदस्यों सहित इससे जुड़े सभी पक्षों से विचार जाने जाएँगे, वो भी तीस दिनों के भीतर। कर्नाटक हाईकोर्ट के पूर्व चीफ जस्टिस ऋतुराज अवस्थी बाईसवें law commission की अध्यक्षता करेंगे। इससे पहले इक्कीसवें law commission ने इस मुद्दे को एग्जामिन किया था। इक्कीसवें law commission का कार्यकाल अगस्त 2018 में समाप्त हो गया था। बाईसवें law commission ने नए सिरे से ये विचार विमर्श करने का फैसला लिया। इसमें सभी अदालती आदेशों को ध्यान में रखकर रिपोर्ट बनाया जाएगा। हालाँकि इसे 2024 चुनाव से जोड़कर भी देखा जा रहा है। जनसंघ के ज़माने से ही यूनिफॉर्म सिविल कोड भाजपा के घोषणा पत्र का हिस्सा भी रहा है। इस पर भी बात करेंगे, लेकिन उससे पहले यूसीसी को लेकर बाईसवें कमीशन की क्या तैयारी है, उसे समझने के लिए हमने बात की aaj tak radio रिपोर्टर संजय शर्मा से।
नहीं, ये 22वें विधि आयोग ने समान नागरिक संहिता को लेकर कदम आगे बढ़ाया है। इन्होंने ये पहले ही घोषणा कर दी थी लगभग महीने भर पहले कि वो इस मामले में आगे विचार करेगा और लोगों से स्टेक होल्डर्स हैं उनसे वो विचार विमर्श करेगा। जब 21वें वित्त विधि आयोग ने इस मामले में कंसल्टेशन शुरू किया था और उसके बारे में कहा था, तो उस समय फिर 2018 में मार्च महीने में लगभग 20 दिन का टाइम दिया था कंसल्टेशन का, और मार्च में ही कंसल्टेशन शुरू हुआ था और मार्च में ही कंसल्टेशन पूरा हो गया था और उसके बाद आयोग ने अपनी रिपोर्ट दी थी। लेकिन अब ये 22वें विधि आयोग ने इसमें एक महीने का समय दिया है, यानी एक महीने के भीतर विधि आयोग के दफ्तर में जाकर अपनी बातें कह सकते हैं, लिखित या मौखिक जैसे भी वो कहना चाहें, वो अपने सुझाव, आपत्तियाँ, अपने सलाह मशवरा वो दे सकते हैं। और कोई विधि आयोग आमतौर से यही करता है, या इस तरह की नियामक संस्था होती है वो यही करती है, जैसे बिजली नियामक संस्था है दिल्ली में, किराया बढ़ाना घटाना है तो उसको लेकर भी यही होता है कि वो जन सुनवाई होती है, जनता उसमें अपनी बातें रखती है। जब फाइनल मसौदा उसका तैयार होता है तो उसमें जनता के विचार को भी एक्युमुलेट किया जाता है, उसको भी उसमें शामिल किया जाता है। तो ये एक, ये एक प्रक्रिया है और वैध वैधानिक प्रक्रिया है जिस प्रक्रिया का पालन इसमें किया जा रहा है।
संजय, ये कहा जा रहा है कि कमीशन अदालती फैसलों को ध्यान में रखकर ही अपनी रिपोर्ट तैयार करेगी, तो आखिर वो कौन सी ज़रूरी बातें हैं और फैसले हैं?
बेस लाइन ये है कि उसमें समान नागरिक संहिता में जो पाँच बड़े सिद्धांत हैं उसमें एक तो विवाह को लेकर है, विवाह विच्छेद को लेकर है, इसके साथ ही विरासत को लेकर है, तो इस तरह से वो पाँच चीजें हैं। और इसके अलावा ये जरूर रखा जाता है कि इसमें किन-किन, अगर ये समान नागरिक संहिता बनेगी तो किन-किन चीजों में बदलाव लाया जाएगा। तो जो पर्सनल लॉज हैं उसमें बदलाव होगा, पारिवारिक कानून है, हिंदू विवाह अधिनियम है, मुस्लिम है, इसके अलावा बा, बाकी ईसाइयों का है, तो इन सारी चीजों में बदलाव लाया जाएगा। तो जो पर्सनल लॉज हैं उनमें कैसे बदलाव होगा, उनको बचा के रखते हुए क्या किया जाएगा, कैसे किया जा सकता है कि कानून के पेशे से जुड़े लोग भी उसमें अपने सुझाव देने जरूर जाएँगे।
जी, और ये तो कमीशन की बात हो गई, लेकिन इसके राजनीतिक महत्व से भी इनकार नहीं किया जा सकता। क्या ये कहना सही होगा कि ये 2024 चुनाव की तैयारी है?
तो 2016 में 21वें वित्त आयोग ने इस मामले में विचार विमर्श का ऐलान किया था और उन्हें प्रक्रिया शुरू करने तक 2018 का मार्च आ गया था, लेकिन यहाँ अभी-अभी शुरू हुआ है और एक महीने के अंदर प्रक्रिया शुरू भी हो गई है विचार विमर्श की। तो ऐसे में लग रहा है कि 22वां वित्त आयोग इस मामले में चपल गति से चल रहा है और बहुत ही तेजी के साथ सारा काम निपटाना चाहता है। तो अगर यही तेजी बरकरार रही तो 2024 के पहले आ, काफी पहले ही रिपोर्ट आ जाएगी। मुझे तो लग रहा है 2023 के साल का आखिर होते होते रिपोर्ट आ जाएगी और 2024 के चुनाव से पहले शायद इसका मसौदा बनकर और संसद के पटल पे आ जाए, पास हो या ना हो ये अलग बात है, लेकिन इसमें सरकार इस स्थिति में जरूर रहना चाहेगी कि वो देश में एक मैसेज भेज सके कि अगली बार सरकार बनने पर क्या-क्या होगा। देश के जो कानून है जिसमें विवाह है, विवाह विच्छेद है, विरासत है, गोद लेने का है, बच्चा गोद लेने का है, इन तमाम चीजों पर ये बताएगी कि हमारा नजरिया क्या है और हम क्या करना चाहते हैं। अगर तो पास होना नहीं होना वो तो बाद की बात है, लेकिन एक एजेंडा खड़ा करना, जनता के मन की थाह लेना, वो काफी, और उसके फायदे बताएगी सरकार कि इससे क्या-क्या फायदा होगा, क्या-क्या तो ये एजेंडा तो चुनावी मुद्दा तो बन जाएगा।
बहुत बहुत शुक्रिया संजय शर्मा। और आपकी जानकारी के लिए गोवा देश का एकमात्र ऐसा राज्य है जहाँ पहले से ही सिविल कोड लागू है। यहाँ सभी धर्मों के लोगों को एक ही कानून के तहत चलना पड़ता है। इसके तहत यहाँ होने वाले सभी जन्म, शादियाँ और मृत्यु को दर्ज कराना ज़रूरी है। उत्तराखंड के पुरोला कस्बे में बीते महीने की 26 तारीख को एक 14 साल की लड़की के अपहरण की कोशिश हुई थी। घटना में लड़की को बचा लिया गया था और पुलिस ने दोनों आरोपियों को गिरफ्तार भी कर लिया था। घटना के बाद हिंदू संगठनों ने इसे लव जिहाद का मामला बताया और इलाके में मुस्लिम लोगों की दुकानों पर पोस्टर लगाए गए, जिसमें उन्हें कस्बा छोड़कर जाने की धमकी दी गई थी। उसी दौरान 15 जून यानी आज के दिन हिंदू संगठन देवभूमि रक्षा अभियान ने महापंचायत बैठाने की बात कही थी। इस महापंचायत को रोकने के लिए सुप्रीम कोर्ट में एक याचिका भी रखी गई, जिसे कोर्ट ने ये कहते हुए सुनने से इनकार कर दिया कि कानून व्यवस्था संभालना राज्य सरकार का काम है। याचिकाकर्ता को हाईकोर्ट जाने के लिए भी सुप्रीम कोर्ट ने सलाह दी थी। अभी इलाके में वर्तमान स्थिति कैसी है, प्रशासन की ओर से इस तनाव की स्थिति को संभालने के लिए क्या कदम उठाए गए हैं, इसे जानने के लिए हमने बात की उत्तरकाशी में मौजूद aaj tak radio रिपोर्टर ओंकार बहुगुणा से।
जो आज महापंचायत होनी है, इसको लेकर के जो है प्रशासन ने फौरी तौर पर पहले ही संवेदनशीलता को देखते हुए इसमें 144 पूरे नगर पालिका नगर क्षेत्र में नगर पंचायत जो पुरोला है, इसमें पूरे जो है निषेधाज्ञा लागू कर दी थी। लेकिन उसके बाद जो जो संवेदनशीलता है, यानी कि काफी बढ़ चढ़ करके लोगों का इसमें आना जो है प्रशासन मान रहा था, हालाँकि दिख नहीं रहे हैं। लेकिन प्रशासन ने अब इस धारा 144 को पूरे तहसील क्षेत्र में, यानी कि जितने गाँव इस एरिया में हैं, सभी एरिया में पूरे तहसील क्षेत्र में निषेधाज्ञा लगा दी गई है। और जहाँ तक जो है महापंचायत की बात की जाए तो इसमें जो है जो विभिन्न जो हिंदूवादी जो संगठन है उन लोगों के द्वारा, जिसमें जो है बजरंग दल शामिल है, मुख्य आयोजक के रूप में जो है बजरंग दल माना गया था। हालाँकि प्रशासन के द्वारा महापंचायत की अनुमति नहीं दी गई थी, लेकिन फिर भी बजरंग दल के द्वारा ये हुंकार भरी गई थी कि प्रशासन के मना करने के बावजूद भी वो इस महापंचायत में शामिल होगा और महापंचायत जैसा कार्यक्रम होकर के रहेगा।
और आज जो ये महापंचायत रखी गई है, लोग अभी भी अड़े हैं इस महापंचायत के लिए, हालाँकि प्रशासन की ओर से अनुमति नहीं है, फिर भी आ, मैं आपसे ये समझना चाहूँगी कि इस पूरे महापंचायत का एजेंडा क्या है?
देखिए, जहाँ तक हिंदू संगठनों की अगर बात की जाए, जैसे कि बजरंग दल से जो जो मीडिया को जो इंटरव्यू बजरंग दल के प्रदेश संयोजक के द्वारा अनुज वालिया के द्वारा जो दिया गया, उनका कहना था कि जेहादी मानसिकता वाले, यानी कि लव जिहाद जैसे उपक्रम करने वाले, घृणित कर्म करने वाले जो लोग हैं, उनको चिन्हित करके उत्तरकाशी की शांतवादियों से बाहर किया जाए। अन्य जो मुस्लिम वर्ग हैं, अन्य जो शांत और पुराने समय से जो यहाँ पर रह रहे हैं, उन लोगों को न छेड़ा जाए, यानी कि उनके प्रति संपत्ति रखें और जो इस प्रकार की कुत्सित मानसिकता वाले जो लोग हैं उनको बाहर करें। यही एक प्रमुख एजेंडा उस महापंचायत, इस महापंचायत का है और यही हिंदूवादी संगठनों के द्वारा भी कहा गया कि इस, इन तमाम मुद्दों पर, इन तमाम बिंदुओं पर इस पंचायत में चर्चा की जाएगी।
जी, और क्या इस पूरे मुद्दे को किसी राजनीतिक पार्टी का भी समर्थन मिला है?
देखिए, जिस तरीके से विश्व हिंदू परिषद के प्रदेश अध्यक्ष अनुज वालिया, जो कि जो है विहिप के तो जो प्रदेश अध्यक्ष हैं और बजरंग दल के जो कि आयोजक इस महापंचायत का है, उसके वो प्रदेश संयोजक हैं, उनका यहाँ पर आना, कल उत्तरकाशी में जो है मीडिया के सामने बयान देना, पुलिस अधीक्षक से जो है इस संबंध में मिलना, आ, कहीं ना कहीं एक लिंक जो, जो हिंदूवादी जो सोच, जो विचारधारा भाजपा की रहती है, उससे मिलती हुई दिख रही है। और मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी के द्वारा जो डेमोग्राफिक चेंज को लेकर के जो बयान जारी किया गया था, साथ में लव जिहाद को लेकर के जो बयान दिखा था, तो कहीं ना कहीं एक मौन समर्थन, मूक समर्थन दिखता हुआ दिखाई दे रहा है। हालाँकि इतना जरूर कहना चाहूंगा कि मुख्यमंत्री के द्वारा ये भी बयान जारी किया गया कि किसी भी धर्म संप्रदाय का कोई व्यक्ति हो, उसे कानून अपने हाथ में लेने का अधिकार नहीं है, पुलिस अपना काम कर रही है, जो दोषी होंगे उनको सजा मिलेगी।
ये थे ओंकार बहुगुणा। कस्बे में पोस्टर लगाने की घटना के बाद से पुरोला में मुस्लिम समुदाय के लोगों की 40 से ज़्यादा दुकानें नहीं खुल रही हैं। वहीं कई लोग कस्बा छोड़कर चले भी गए हैं। और अब बढ़ते हैं हमारी आखिरी खबर की ओर। भारत उनहत्तर करोड़ इंटरनेट सब्सक्राइबर के साथ दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा इंटरनेट यूज़र बेस वाला देश है। ये अमेरिका, इंग्लैंड, रूस और दक्षिण अफ्रीका जैसे देशों के कुल जनसंख्या से भी ज़्यादा है। लेकिन इंटरनेट यूज़ में भारत की महिलाएँ कहीं पीछे छूट गई हैं। जीएसएमए कंज्यूमर ने एक सर्वे रिपोर्ट जारी किया है, जिसके आंकड़े बताते हैं कि साल 2020 में 18 साल से ज़्यादा आयु वाले देश के 45 फ़ीसदी मोबाइल इंटरनेट का इस्तेमाल करते थे। उसी साल महिलाओं के लिए यह आंकड़ा 30 फ़ीसदी था, जो साल 2022 में बढ़कर 31 फ़ीसदी हुआ है, यानी तीन साल के अंदर केवल एक फ़ीसदी का इजाफा।
वहीं पुरुषों के लिए ये संख्या अब बावन फ़ीसदी है। यही नहीं, ग्रामीण इलाकों में रहने वाली औरतों ने बीते कुछ सालों में मोबाइल इंटरनेट का इस्तेमाल भी कम कर दिया है। हालाँकि सर्वे में शामिल अधिकांश लोग, चाहे पुरुष हो या महिला, उनका ये मानना है कि मोबाइल इंटरनेट के इस्तेमाल से उनकी ज़िंदगी में सकारात्मक बदलाव आए हैं। इसके बावजूद महिलाएँ क्यों पुरुषों के मुकाबले कम मोबाइल इंटरनेट इस्तेमाल करती हैं, इसे समझने के लिए हमने बात की इंडिया टुडे की डेटा इंटेलिजेंस यूनिट की मेंबर अंकिता तिवारी से।
इसके जो 3 रीज़न मेन बताए गए हैं, वो बेसिकली ये है कि उन्हें पढ़ने या फिर लिखने में जो फ़ोन में दिखता है या फिर हम उसमें राय अ, लिखते हैं, उसमें उन्हें अ, समस्याएँ आ रही हैं या फिर जो फ़ोन का प्राइस है, वो बहुत ज़्यादा हाई है या फिर जो उसके अंदर जो डेटा अ, मिल रहा है वो का जो उसका प्राइस है वो काफ़ी ज़्यादा हाई बताया जा रहा है। और जो तीसरा रीज़न है, उन्हें ये पता ही नहीं है कि मोबाइल का जो इंटरनेट है उसको कैसे यूज़ किया जाए। ये 3 बैरियर्स जो बताए गए हैं कि वो इसीलिए I guess अ अ, इनकी ग्रोथ इतनी बढ़ी नहीं है।
अंकिता, इस डेटा को ग्रामीण और शहरी स्तर पर भी विभाजित कर कर दर्शाया गया है, क्योंकि एक समझ है कि शहर में सबके पास मोबाइल और डेटा पैक होता ही है।
अ, जैसा कि इस डेटा मतलब डेटा में साफ-साफ बताया गया है, ये टोटल पॉपुलेशन को लिया गया है, लेकिन जो एज लिमिट है इसकी 18 प्लस है। ठीक है, इसमें कोई स्पेसिफिक रीज़न अ, लाइक डिवाइड नहीं किया गया है कि अ, ये गाँव की है या शहर की हैं। ये स्पेसिफिकली लाइक ओवरऑल वुमेन्स लिया गया है, लेकिन अबव एज अ, जो उनकी अ, 18 प्लस एज लिया गया है उनका। इसके ये जो रीज़न सामने आए हैं, इसका जो साइड इफ़ेक्ट्स लाइक क्या स इसका परिणाम हो सकता है, वो बेसिकली मुझे ऐसा लगता है कि अ, नॉलेज अ, इंटरनेट के बारे में I guess अभी बच्चे-बच्चे सबको है, लेकिन महिलाओं को I guess अ, पता नहीं है क्योंकि ये कोविड के बाद से I guess a, era चालू हुआ है कि सबके हाथ में फ़ोन because classes online चालू हो गई थी सब कुछ। तो उसके बाद जैसे हम 2019 का देखें तो 21% अ, बस महिलाओं के पास फ़ोन थे, लेकिन उसके बाद ग्रोथ हुई। ब क्योंकि सा घर में फ़ोन कोविड की वजह से आने चालू हुए, लेकिन वो चीज़ें बस बच्चों तक ही रह गई कि बच्चे फ़ोन चला रहे हैं, लेकिन अ, स्पेसिफिकली वो जो ब महिलाएँ हैं, घर की महिलाएँ जैसे मम्मी हो गई या फिर कोई बड़े लोग हो गए महिलाओं में, तो वो लोग भी अपने बच्चों को फ़ोन दे देती कि हाँ अ, ये मुझे समझ नहीं आ रहा है, तुम ही कर दो। तो वो I guess उनके अंदर नॉलेज नहीं है इस चीज़ को कि कैसे यूज़ करें और I guess That is the main reason for that कि उनकी ग्रोथ उतनी बढ़ी नहीं है। क्योंकि वो चाह मतलब मोस्ट ऑफ उनके पास है कि हाँ, ये मुझे बता देंगे, ये कर देंगे तो अ, इसीलिए वो उनके सहारे पे रह जाती हैं।
जी, और ज़्यादा से ज़्यादा महिलाओं तक मोबाइल इंटरनेट की पहुँच हो, स्मार्टफ़ोन की पहुँच हो, क्या इसे लेकर कोई कोशिश चल रही है?
देखिए, सरकार का तो मैं कुछ नहीं बोल सकती बट अगर हम मोबाइल अ, बनाने वाली कंपनियों की बात करें तो उन्होंने अ, फीचर्स ऐड किए हैं कि लाइक जिस रीजन के हो आप उस रीजन की लैंग्वेज ऐड करवाई गई है कि लोग आसानी से उसको यूज़ कर सकें, उन्हें प्रॉब्लम ना हो कि हाँ, बस इंग्लिश है तो इंग्लिश नहीं आती तो फ़ोन यूज़ ना कर पाएँ। अब अ, हर रीजन के वाइज़ आप अपना लैंग्वेज चेंज कर सकते हो, फ़ोन सेटिंग चेंज कर सकते हो। इवन अगर आप गूगल भी यूज़ कर रहे हो तो उसकी भी आप लैंग्वेज चेंज कर सकते हो। आजकल अ, एडवांसमेंट आ रही है, I guess धीरे-धीरे वो चीज़ें होंगी जो कि आगे करी जाए और इसकी ग्रोथ को बढ़ाया जाए।
शुक्रिया अंकिता हमसे बातचीत करने के लिए। ये रिपोर्ट ये भी कहती है कि भारत में उन महिलाओं की संख्या 19 फ़ीसदी है जिनके पास फ़ोन तो है, लेकिन वो इंटरनेट के इस्तेमाल के लिए किसी और के फ़ोन का इस्तेमाल करती हैं। और अब चलते हैं सीधे सूरज कुमार के पास। वो सुबह सुबह उठकर देश दुनिया के अखबार पढ़ चुके हैं। गुड मॉर्निंग सूरज, तो बताइए पहले देश के अखबारों का ही हाल।
खुशबू, गुड मॉर्निंग। हिंदुस्तान हिंदी की पहली खबर है, तूफान से पहले तैयारियाँ तेज, सेना भी अलर्ट पर। तो बिपरजॉय के खतरे को देखते हुए अभी तक हजारों लोगों को सुरक्षित जगह पर भेजा है। अब ये हजार में कितना आंकड़ा क्या है, तो आंकड़ा आपको हिंदुस्तान टाइम्स पे मिलता है जो बता रहा है कि बहत्तर हजार लोग जो हैं उन्हें अभी तक जो खतरे वाले रीजन है कोस्ट से सटे हुए उनसे अलग कर दिया गया है और उन्हें शेल्टर कैंप्स भेज दिया गया है। एशियन एज में मुंबई में उठ रही लहरों की तस्वीरें हैं और वो दिखा रहा है कि तूफान कितना ज्यादा तेज हो सकता है और इसको लेकर तैयारियाँ भी हो चुकी हैं। जैसे नव भारत टाइम्स लिख रहा है कि एनडीआरएफ समेत बचाव दल की जो तमाम टीमें हैं वो पूरी तरीके से अलर्ट हैं। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री ने तैयारियों का जायजा लिया है। गुजरात के सीएम ने सरकार के इमरजेंसी सेंटरों का दौरा किया है और गृह मंत्री अमित शाह ने भी हर स्थिति से निपटने के लिए तमाम विभागों को निर्देश दिए हैं। तो इस तरह से जो तैयारियाँ हैं वो भी शुरू हैं, लेकिन तैयारियाँ मणिपुर में काम नहीं आ रही हैं। इस पर कल हम लोगों ने दिन भर में बात भी की। वहाँ पर हिंसा हुई है, लगातार हिंसा हो रही है। कल नौ लोगों की वहाँ मौत हो गई, ऐसा हर अखबार बता रहा है। लेकिन एशियन एज का दावा कुछ अलग है। एशियन एज कह रहा है कि ग्यारह लोगों की मौत हुई है। तो ये आंकड़े डिफर कर रहे हैं। इसके अलावा कल ईडी ने तमिलनाडु के जो ऊर्जा मंत्री हैं बालाजी, उनको गिरफ्तार किया और गिरफ्तारी के बाद ही उन्हें दिल का दौरा पड़ा और उन्हें अस्पताल भर्ती किया गया। डॉक्टरों ने कहा कि इनके हार्ट में ब्लॉकेज है, इनकी सर्जरी करवानी पड़ेगी। अब उसी बिना पर उनके बेल की अर्जी भी डाली गई है। तो ये मनी लॉन्ड्रिंग से जुड़ा मामला है जिसकी भी हमने कल दिन भर में एक तफसील से चर्चा की है, वो भी आप चाहें तो सुन सकते हैं। और अगर मैं जनसत्ता पे आऊं तो एक खबर है, खबर सूडान और यूक्रेन संकट से है, जहां पर इस संकट से 11 करोड़ लोग विस्थापित हो चुके हैं। यूएन ने एक रपट जारी की है जिसमें ये बताया गया है विश्व में शरणार्थी संकट बढ़ा है खुशबू। वहीं उत्तराखंड के नैनी सैनी एयरपोर्ट को डीजीसीए ने मंजूरी दे दी है। दैनिक भास्कर से ये खबर मैं देख रहा हूं। अब यहां से फ्लाइट्स ऑपरेट हो सकेंगी। खास बात यह है कि ये चीन सीमा से केवल 50 किलोमीटर की दूरी पर यह हवाई अड्डा है। और कल जो तमिलनाडु के ऊर्जा मंत्री की गिरफ्तारी हुई है उसके बाद हमें राज्य सरकार का एक्शन भी देखने को मिला है, क्योंकि अब तमिलनाडु में जांच के लिए सीबीआई को मुख्यमंत्री राज्य सरकार से परमिशन लेनी होगी और ये वही ऊर्जा मंत्री की गिरफ्तारी का एक्शन दिखता है।
और कल कांग्रेस नेता राहुल गांधी, कर्नाटक के मुख्यमंत्री सिद्धारमैया, उप मुख्यमंत्री डी के शिव कुमार और कर्नाटक प्रदेश कांग्रेस कमेटी के खिलाफ मानहानि मामले में समन जारी किया गया है। खबर मैं अभी फ़िलहाल दैनिक भास्कर पर पढ़ रही थी, हालांकि कई एक और भी अखबारों ने इसे अपने पहले पन्ने पर जगह दी है। तो दरअसल हुआ ये है कि कर्नाटक भाजपा के सचिव हैं एस केशव प्रसाद, उन्होंने ये शिकायत की थी कि कांग्रेस ने विज्ञापनों में झूठे दावे किए। दावा ये कि भाजपा सरकार चालीस फीसदी कमीशन लेती है और इसने पिछले चार सालों में डेढ़ लाख करोड़ लूटे हैं, तो इससे भाजपा की इमेज खराब हुई है। तो ये इन सब चीज़ों को देखते हुए कोर्ट ने धारा चार सौ निन्यानवे और पाँच सौ के तहत संज्ञान लिया। चार सौ निन्यानवे यानी मानहानि और पाँच सौ यानी मानहानि के लिए सज़ा। और अब अगली तारीख जो है इस मामले में सत्ताईस जुलाई की रखी गई है।
जी खुशबू, और एक रिपोर्ट आई है, रिपोर्ट ह्यूमन राइट वॉच और इंटरनेट फ्रीडम फाउंडेशन की है। इसके मुताबिक कहा गया है कि इंटरनेट शटडाउन का सबसे ज्यादा अगर असर होता है वो गरीबों पर होता है, जनहित योजनाओं को लेकर भी नुकसान होता है। और रिपोर्ट में यह भी बताया गया है कि 2018 के बाद भारत ने दुनिया में सबसे ज्यादा इंटरनेट बंद किया है और ज्यादातर शटडाउन में सिर्फ मोबाइल फोन पर इंटरनेट बंद किया गया है, लेकिन इससे पूरी तरह से नेट बंद हो जाता है क्योंकि भारत में छियानवे फीसदी जो कस्टमर्स हैं वो इंटरनेट का इस्तेमाल मोबाइल के जरिए करते हैं। चार फीसदी व्यक्तियों के पास ही फिक्स्ड लाइन नेट होता है। और 2023 में ये जो घंटे की बात करें तो दो हज़ार दो सौ सत्तावन घंटे जो इंटरनेट है वो बंद रहा और 2044 करोड़ का नुकसान हुआ है। और ये सिर्फ आंकड़े भारत के हैं। एशियन एज में खबर यूएस के national security adviser Jake Sullivan और भारतीय विदेश मंत्री एस जयशंकर की मुलाकात को लेकर है कि उन दोनों ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के अमेरिका दौरे से पहले एक दूसरे से बात की और जो एजेंडा है, क्या एजेंडा रहने वाला है पीएम मोदी का अमेरिका में, अमेरिका भारत से क्या चाह रहा है, इन मुद्दों पर बात की गई है। और एक खबर है द डेली गार्जियन में, पटना में जो मीटिंग होने वाली है 22 जून को अपोजिशन की, उसको लेकर खबर ये है कि वो मीटिंग इसलिए नहीं है कि पीएम कैंडिडेट कौन होगा या विपक्ष की तरफ से पीएम का चेहरा कौन होगा, इसको फाइनलाइज किया जाए, नहीं, ये मीटिंग इसलिए होगी ताकि जो एजेंडा है उसको कंफर्म किया जा सके, किन मुद्दों पर 2024 का चुनाव लड़ना है उस पर बात की जा सके, BJP को कैसे घेरना है उस पर बात की जा सके। अब इन सब के बाद उस खबर पर आते हैं जिसे आज का दिन में लीड स्टोरी ली गई है। यूनिफॉर्म सिविल कोड पर कंसल्टेशन प्रोसेस शुरू हो गया है। law commission ने पब्लिक धार्मिक संगठनों से इस पर विचार मांगे हैं। एक महीने का समय दिया गया है कि आप इसमें अपनी जो रिपोर्ट है वो सौंपे।
और बढ़ती गर्मी की वजह से अस्पतालों में मरीजों की संख्या भी बढ़ रही है और इसमें हीट स्ट्रोक, उल्टी, बेहोशी, रक्तचाप कम होना यानी ब्लड प्रेशर कम होना और अक्यूट किडनी फेलियर के मामले जो है वो बढ़े हैं। दिल्ली के बड़े अस्पतालों में हर रोज़ इमरजेंसी में पाँच से सात मरीज़ तो ऐसे आ ही रहे हैं। हिंदुस्तान अखबार ने इसे बहुत अच्छे से कवर किया है। इसमें ये भी बताया गया कि किन बातों का आपको गर्मियों में ध्यान रखना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। और दूसरा ये कि जो गर्मी से जुड़ी परेशानियाँ हैं उसकी वजह से ओपीडी में बीस फ़ीसदी तक जो भीड़ है वो भी बढ़ गई है। और कल नीट यूजी के रिजल्ट्स भी आए सूरज, लेकिन आप ये सोचिए कि नीट यूजी के एग्ज़ाम देने वाले जो स्टूडेंट्स हैं उन पर क्या गुजरी होगी जब उन्होंने नंबर और परसेंटाइल दोनों चौथी रैंक पाने वाले स्टूडेंट्स के बराबर हासिल किए, लेकिन उसकी रैंक उन्नीसवीं ही रह गई। तो ये जो आ, सवाल है उसको नवभारत टाइम्स ने प्रमुखता से ली है और ये बताया है कि ऐसा इसलिए हुआ है क्योंकि ऑल इंडिया रैंक हासिल करने के मामले में ट्राई ब्रेकर से जुड़े नियम की बड़ी भूमिका रही है। एनटीए के मुताबिक जिन स्टूडेंट्स को एक जैसे नंबर मिले उनके पहले बायोलॉजी के नंबर देखे गए, फिर केमिस्ट्री के, फिर फिजिक्स के। इसके अलावा कुछ और पैरामीटर भी देखे गए, इसके बाद ही रैंक तय की गई। अगले साल से ये नियम फिर बदल जाएंगे।
जी खुशबू, और बीबीसी पे स्टोरी है, ग्रीस में समुद्र में ओवरलोड बोट डूब गई है। ये जस्ट अभी खबर लगी है हाल ही में, जिसमें उन्यासी लोगों की मृत्यु हुई है। इसके अलावा रूस से भी खबर है कि रूस कैदी यूक्रेन के खिलाफ जंग लड़ेंगे। पुतिन के प्रस्ताव को संसद मंजूरी दे सकती है और डिफेंस मिनिस्ट्री कुछ इसमें बदलाव भी चाहती है। इसके अलावा यूएस ने चीन से डेवलपिंग कंट्री स्टेटस छीन लिया है। नाजायज फायदा चीन उठा रहा था, ऐसा अमेरिका का दावा है। खुद सस्ता लोन लेकर गरीब देशों को वो फंसा रहा था, ऐसा अमेरिका कह रहा है। इसके अलावा लंदन में भारतीय हाई कमीशन पर हमले का मामला जो है उस पर एनआईए ने 45 आरोपियों की तस्वीरें और लुकआउट नोटिस जारी कर दिया है। लोगों से पहचान में मदद ली जा रही है।
शुक्रिया सूरज। और अब जान लेते हैं 15 जून का इतिहास। तो 127 साल पहले जापान में भूकंप से 22,000 लोगों की मौत हुई थी। ये भूकंप अठारह सौ छियानवे में आया था। 1667 में पहली बार इंसान का blood transfusion doctor Jean Baptiste Denis ने किया था। तो फिलहाल aaj ka din podcast में इतना ही। कल आपसे फिर मुलाकात होगी। इस पॉडकास्ट को प्रोड्यूस किया है कुंदन कुमार ने, साउंड मिक्सिंग कर रहे थे नितिन रावत। मेरा नाम ख़ुशबू कुमार है। नमस्कार।